रतलाम जिले के अलोट में इन दिनों नगर में कॉलोना आई जरद्वारा अवैद कॉलोनी को अवैद धंक से अंजाम तो बेखुबी तरीके से दिया जा रहा है लेकिन उन कॉलोनियों में उपयोग किया जाने वाला अवैद खनन जैसे मुहरुन जो की हजारों ड्रमपर की स दुकसान होता है आपको बता दे कि आज जिला खनेज अधिकारी भावना सेंगर ने जो कारवाई की है उससे कॉलोना आई जर के अंदर खलबली सी मची हुई है और अवैद रूप से खनन कर रहे खनन माफिया भी डरे हुए नजर आ रहे हैं तबंग अधिकारी भावना सेंगर ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि मैं निरंतर रवैद खनन को रोपने के लिए प्रयासरत हूँ जैसे जैसे मेरे संग्यान में जानकारी आती है तो मैं मौके पर पहुँचकर इनके ऊपर कारवाई कर रही हूँ कि में कम से कम ज्यादा नहीं तो हफ्ते दो हफ्ते में एक राउन मेरा आलोड कर लगे हूँ में वह दिन कब आएगा आखिरका कि जिस दिन आवद खनन आप यहाँ पर अंकुषा लग जाएगा पुरी तरसा खतम होना तो मैं नहीं बोल सकती पर बहुत कुछ जितना मेरे नौलेज में है कि जितना साथ महीने में यहां कारवाई हुई है वो काफी लंबे समय से नहीं हो रहे थे तो डर तू बैठा लोगों में पुरी तरसा खतम तो नहीं हुआ है पर अंकुष तो काम में हमारे खनीज विभा काम तो मुख्य काम यहीं है पर मैं चाहती हूं कि वो लोग भी सयोग करें ताकि क्या होता है हम लोग रेगुलर नहीं आप आते पर वो लोकल के हैं तो वो लोग इधी करेंगे तो उनकी ना रेकी होगी और इजी गोइंग हो जाएगी कारवाई आज आये आप अलोट शेंदर का आपने कारवाई करें लक्षमीपूरा दो लक्षमीपूरा से डंपर पकड़े एक प्रपर अलोट से हमने देख आप जांक